नमस्ते दोस्तों, मैं हूं सतीश कुमार एंड आप देख रहे हैं roaring business school YouTube channel. दोस्तों, आज के लेसन में मैं आपके साथ अमीर लोगों के टॉप फाइव हैबिट्स को शेयर करने वाला हूं। अभी इस वीडियो को लाइक कीजिए, roaring business school YouTube channel को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अंत तक देखिए। Let's begin. Habit number one, rich people do only productive things. दोस्तों, अमीर लोग सिर्फ प्रोडक्टिव चीजों को करते हैं। जो काम करना जरूरी होता है उससे ज्यादा पैसा आता है ला, सिर्फ ऐसे कामों को अमीर लोग खुद करते हैं। जो काम प्रोडक्टिव नहीं होता है ना, जिन कामों में उनका जरूरत नहीं होता है ना, ऐसे कामों को वो दूसरों को सौंप देते हैं। मतलब लो प्रोडक्टिव कामों को अपने नौकरों से करवाते हैं और ज़्यादा प्रोडक्टिव कामों को खुद करते हैं। ऐसे करके वो अपना टाइम को बचाते हैं। Rich people save time over money. Habit number two, rich people take risks and responsibilities. दोस्तों, अमीर लोग रिस्क को भी लेते हैं और अपने रिस्पॉन्सिबिलिटीज को अच्छी तरह से निभाते हैं। रिस्क लेना और रिस्पॉन्सिबिलिटी को निभाना उनको अच्छी तरह से आता है, इसलिए वो लोग अमीर बनते हैं। और अमीर लोग बहानाबाजी नहीं करते हैं, झूठे एक्सक्यूजेस नहीं देते हैं। जो भी उनको करना होता है ना वो करते हैं, चाहे उसके लिए रिस्क को भी उठाने की जरूरत आ जाए, लेकिन वो उस काम को करते ही है। यदि आपको भी अमीर बनना है तो रिस्क लेना ही पड़ेगा और अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज को उठाना ही पड़ेगा। Habit number three, rich people invest money not waste money. दोस्तों, अमीर लोग अपने पैसे को वेस्ट नहीं करते हैं, इन्वेस्ट करते हैं। पैसे के लिए दिन रात गधे की तरह काम करने के बजाय वो अपने पैसे को काम पर छोड़ते हैं, पैसे से काम करवाते हैं, अपने पैसे से और ज़्यादा पैसे कमाते हैं। इसलिए अमीर लोग और अमीर बनते जा रहे हैं। यदि आपको भी अमीर बनना है तो अपने पैसे को इन्वेस्ट करना ही पड़ेगा। पहले अपने पैसे को सेव कीजिए, फिर इसको इन्वेस्ट कीजिए और पैसे से पैसे कमाइए। जब तक आप पैसे से पैसे नहीं कमाते हैं ना, तब तक आप अमीर नहीं बन सकते हैं। Habit number four, rich people make assets not liabilities. दोस्तों, अमीर लोग लायबिलिटीज को कम करते हैं और असेट को क्रिएट करने में ज़्यादा फोकस करते हैं। लेकिन गरीब लोग क्या करते हैं कि ज़्यादातर लायबिलिटीज़ को ही करके बैठते हैं और अपने सारे इनकम को, सेविंग्स को ख़त्म करके गरीब हो जाते हैं। लेकिन अमीर लोग ऐसा नहीं करते हैं। वो पहले अपने इनकम से और एक इनकम सोर्स को क्रिएट करते हैं। उस इनकम सोर्स से असेट को खरीदते हैं, असेट से जो भी इनकम आता है ना उसको खर्च कर देते हैं। यदि आपको भी अमीर बनना है तो लायबिलिटीज को कम करना होगा, असेट को बनाना होगा, असेट से और एक इनकम सोर्स को क्रिएट करना होगा और अमीर बनना होगा। Habit number five and last, they try again with experience. दोस्तों, अमीर लोग जल्दी गिव अप नहीं करते हैं, वो अपने गलतियों को सुधारते हैं और अपने नया एक्सपीरियंस को लेके फिर से ट्राई करते ही रहते हैं। वो जल्दी गिव अप नहीं करते हैं। ट्राई ट्राई ट्राई, वो उनका सिद्धांत होता है। ओके दोस्तों, फाइन, ये है अमीर लोगों के टॉप फाइव हैबिट्स। यदि आपको भी अमीर बनना है तो इनको अपने ज़िंदगी में अप्लाई कीजिए, रियल लाइफ में इन्हें प्रैक्टिस कीजिए और अमीर बन जाइए। आप एक दिन में अमीर नहीं बन सकते क्योंकि इन सारे हैबिट्स को आप एक ही दिन में कल्टीवेट नहीं कर सकते हैं। हैबिट को बनाने के लिए भी टाइम लगता है और हैबिट बनने के बाद आपको रिच बनने के लिए भी टाइम लगता है। ज़रूर कोशिश कीजिए। यदि आप कोशिश नहीं करते हैं तो कैसे अमीर बनेंगे, इसलिए कोशिश कीजिए, फिर एक ना एक दिन आप भी ज़रूर अमीर बन जाएंगे। यदि दोस्तों आपको भी अपना खुद का एक यूट्यूब चैनल क्रिएट करके अपने नॉलेज को दुनिया के साथ शेयर करने की इच्छा है तो, प्रोफेशनल लेवल पर वीडियो एडिटिंग की सीखने की इच्छा है तो आप हमारे ऑनलाइन कोर्सेस को ज्वाइन कर सकते हैं। इसके लिए www.roaringfilmschool.com को विजिट कीजिए और हमारे कोर्सेस में ज्वाइन करें। All the very best and thank you.